हेलो फ्रेंड्स, कमर दर्द एक इतनी आम समस्या है कि हर लेडी कमर दर्द से परेशान रहती है। और जब भी आपको कमर में दर्द रहता है तो आप डेफिनेटली ये सोचते हो कि हाँ, ये कमर में दर्द क्यों हो रहा है मुझे। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको कमर दर्द के कारणों के बारे में बताने जा रही हूँ और ऐसी क्या रेमेडीज़ हैं जिनको आप घर पर इस्तेमाल कर कर कमर दर्द से मुक्ति पा सकती हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आखिर कमर में दर्द होता क्यों है। कमर में दर्द होने के कई कारण हो सकते हैं। कमर में जो हमारा स्पाइनल कॉर्ड होता है, जो वर्टिब्रल कॉलम होता है, उसका एक कर्वेचर होता है फिक्स। अगर हम उस कर्वेचर की टेक केयर नहीं करते हैं तो कमर दर्द होना आम बात है। कई बार क्या होता है कि हम बहुत ज़्यादा हैवी वज़न उठा लेते हैं, बार बार इधर से उधर झुकते हैं, उठते हैं और हमारा पोस्चर का हम प्रॉपर ध्यान नहीं रखते हैं, जिसकी वजह से मसल्स के अंदर स्प्रेन आ जाता है, खिंचाव आ जाता है, जो कि एक बहुत कॉमन कारण है कमर दर्द का। तो अगर आपको इस तरीके की कोई समस्या होती है तो उसका सबसे इम्पॉर्टेंट इलाज है कि आप झुकते समय या वज़न उठाते समय अपने आप को थोड़ा मजबूत रखिए और इस तरीके से झुककर आप नहीं उठाइए। इस तरीके से आप बैठकर फिर वज़न उठाती हैं तो डेफिनेटली उसमें आपकी कमर पर स्ट्रेन कम आएगा। और अगर यदि किसी प्रकार का खिंचाव आ जाता है तो आप थोड़ी सी स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज कर सकती हैं, जैसे कि आप झुककर बैंड होकर अपने घुटनों को और नीचे पैरों को टच करना, थोड़ा सा हाथ ऊपर करके स्ट्रेचिंग करना और थोड़ा सा साइड बेंडिंग करना, इस तरीके से मसल्स के खिंचाव को आराम दिया जा सकता है। इसके अलावा दूसरा एक कॉमन कारण होता है कि जो रीढ़ की हड्डी होती है उसके बीच में छल्ला होता है जिसको कि डिस्क बोलते हैं, लंबर डिस्क होती है। तो एल फोर फाइव या L one L two L three के बीच की कोई डिस्क कई बार खिसक जाती है। ये कई बार सडनली बहुत भारी वज़न उठाने के कारण हो सकती है, कई बार मांसपेशियों के कमज़ोर होने के कारण हो सकती है, या कई बार एजिंग प्रोसेस के कारण कि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है उसके साथ साथ ही मांसपेशियां कमज़ोर होती जाती है और मांसपेशियों के कमज़ोर होने के कारण डिस्क का स्लिप हो जाता है या डिस्क प्रोलैप्स हो जाता है या इसको स्लिप डिस्क कहा जाता है। अब स्लिप डिस्क जैसे ही होती है तो उसके आसपास की जो नसें होती हैं उन पर दबाव पड़ने लगता है और जिस नस पर दबाव पड़ता है तो उसका जो सप्लाई एरिया होता है, यानी कि नीचे के लेफ्ट साइड या राइट साइड की जो भी लेग होगी या उसके अंदर पाँव में वो दर्द रेडिएट करने लगता है। तो ये थोड़ी सी सीरियस सिचुएशन होती है। कई बार इसमें बेड रेस्ट भी बताया जाता है, कई बार इसमें फिजियोथेरेपी भी बताई जाती है। तो फिजियोथेरेपी के द्वारा यहाँ पर जैसे अल्ट्रासोनिक सेक किया जाता है और कई बार आ, कोल्ड का भी यानी कि बर्फ़ का सेक भी बताया जाता है। तो डॉक्टर आपको असेसमेंट करके फिर बताते हैं कि आपको इसमें एग्जैक्टली क्या करना है। लेकिन फिजियोथेरेपी से जो अल्ट्रासाउंड एनर्जी से सेक किया जाता है वो काफ़ी आरामदेह होता है और उससे जो मांसपेशियों में जो खिंचाव आ जाता है या सिकुड़न आ जाती है, क्योंकि जैसे स्लिप डिस्क होती है मांसपेशी एकदम टाइट हो जाती है उसको सपोर्ट करने के लिए, तो उनको रिलैक्स करने के लिए फिर अल्ट्रासोनिक मसाज की जाती है जिससे कि वो रिलैक्स हो सके और आपको सपोर्ट मिल सके और दर्द में आराम मिल सके। तो स्लिप डिस्क का कॉमन इलाज फिजियोथेरेपी है। इसके साथ में कुछ मेडिसिन दी जाती है जिसमें विटामिन बी ट्वेल्व होता है, कैल्शियम होता है, विटामिन डी होता है और एक आध पेन किलर होता है, जिससे कि आपको स्लिप डिस्क में आराम मिल पाता है। तीसरा एक कॉमन कारण होता है कि जॉइंट के ऊपर सूजन आ जाना। यहाँ पे जैसे हमारा कमर और कूल्हे की जो हड्डी होती है उसमें सेक्रो आइलियक जॉइंट होता है, वहाँ पे कोई इन्फ्लामेशन हो जाए या कोई सूजन आ जाए या उसमें कोई कैल्शियम का डिपॉजिशन हो जाता है, जिसकी वजह से झुकने उठने बैठने के समय पर उस पर ज़ोर पड़ जाता है और दर्द होने लगता है। तो इसका एक सीधा सा उपाय है कि यदि आप अपनी बॉडी को एक्टिव रखते हैं, यानी कि आप रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं, तो आपके जोड़ों में जमाव नहीं होगा, यानी कि जोड़ आपके जिसको बोलते हैं ना कि जाम हो गए हैं, कि कोई सी भी चीज़ को अगर आप काम में नहीं लेते हैं तो उस पर धीरे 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 कैल्शियम का डिपॉजिशन हो जाता है और वो फिर मूव करना कम कर देते हैं। इसलिए अगर आप रेगुलर एक्सरसाइज को फॉलो करते हैं, यानी कि अपना योगा करते हैं या स्ट्रेचिंग करते हैं और हल्की फुल्की एक्सरसाइजेज आप करते रहते हैं, तो आपकी बॉडी एक्टिव बनी रहती है और आपके जॉइंट्स जाम नहीं होंगे और आपको दर्द भी नहीं होगा। और कई बार मसल्स इतनी स्टिफ हो जाती है और आप सडन कोई एक्टिविटी करते हैं तो मसल्स के अंदर टीयर हो जाता है या स्प्रेन आ जाता है, तो वो कमर दर्द का बहुत बड़ा कारण होता है। तो इस तरीके से आपको ये समझ में आ गया कि मोस्ट कॉमन तीन कारण हैं कि एक तो आपका मांसपेशियों का खिंचाव आना, जो कि किसी एबनॉर्मल पोजीशन के कारण हो सकता है, या झुकने उठने की पोस्चर के प्रॉब्लम की वजह से हो सकता है, या आप जैसे सिटिंग जॉब आप करते हैं और आप उसमें पोस्चर आपका सही नहीं है तो भी उसके कारण मांसपेशियों में स्ट्रेन हो सकता है। दूसरा कॉमन कारण स्लिप डिस्क होता है। तीसरा कारण है कि जॉइंट्स की सूजन आना या जॉइंट्स में का जाम हो जाना, रुकाव आ जाना, उन पर कैल्शियम डिपॉजिट हो जाना। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी हद तक बिना दवाइयों के मैनेज की जा सकती है कि यानी कि अगर आप रेगुलर वॉक लेते हैं, योगा करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, अपना मसल का स्ट्रेचिंग करते हैं, तो काफ़ी हद तक इन प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। और इसके साथ ही अगर अच्छा खाना पीना लेते हैं या तीन से चार लीटर तक अगर आप पानी पीते हैं तो जॉइंट्स में उनका जो लुब्रिकेशन होता है वो बना रहता है। इसके अलावा आप हरी सब्जियां, फल, फ्रूट और दूध, दही, छाछ अगर आप लेते हैं तो आपकी एनर्जी बनी रहेगी, कैल्शियम की मात्रा शरीर में बराबर बनी रहेगी। और अगर आप सनलाइट लेती हैं दिन में कम से कम आधे से एक घंटा, तो आपको विटामिन डी की भी कमी नहीं होगी। तो ये सब चीज़ें आपको नेचुरल इम्यूनिटी भी देती हैं, नेचुरल प्रोटेक्शन भी देती हैं और आपकी बॉडी को और आपके जॉइंट्स को बचा के भी रखती हैं ताकि उनमें किसी प्रकार की मोच या स्प्रेन या खिंचाव नहीं आए। इसके साथ ही साथ यदि आपका सिटिंग जॉब है तो आप पोस्चर हमेशा स्ट्रेट रखें, यानी कि आपका डेस्क का जो हाइट है वो सही होना चाहिए, आपका सिटिंग पोस्चर एकदम अपराइट होना चाहिए, यानी कि 90 डिग्री पे आपका कमर होना चाहिए और घुटने का पोजीशन भी 90 डिग्री पे होना चाहिए। आपका टेबल का हाइट आपके हाथों के नीचे की तरफ होना चाहिए ताकि आपको हाथ इतनी इस तरीके से उठा के नहीं रखने पड़े, इस तरीके से रखने पड़े, जिससे कि यहाँ के शोल्डर जॉइंट में आपको कोई पेन नहीं हो और कमर आपकी सीधी रहनी चाहिए। अगर आपकी कमर सीधी रहती है तो डेफिनेटली आपको कमर में तकलीफ़ नहीं आएगी।
और इसके साथ ही अगर आप अपना खाने पीने का ध्यान रखती हैं और यो रूटीन अपना फॉलो करती हैं तो आपको कमर दर्द से मुक्ति मिल सकती है। और फिर भी यदि आपके कोई क्वेश्चंस हैं जो अभी तक इसमें एड्रेस नहीं हुए हैं तो आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। और यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आगे की वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।